देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी परदेश हैं, वो अमेरिका के स्टेट विजिट पर है और वहाँ पर कई तरह के कार्यक्रमों में वो हिस्सा करेंगे। और दूसरी तरफ जो भारत का विपक्षी दल हैं, जितने प्रमुख विपक्षी दल, वो सारे Patna में जा रहे हैं। 23 तारीख को Patna में विपक्ष का संगम है, बहुत बड़ा समागम। तो सरकार, सरकार के सबसे प्रमुख व्यक्ति, एक तरह से मुखड़ा चेहरा, वो वाशिंगटन न्यूयॉर्क में होंगे। और दूसरी तरफ जो विपक्ष के जितने बड़े नेता, चाहे वो दिल्ली में रहते हों, मुंबई में रहते हों, केरल में रहते हों, कर्नाटक में रहते हों, कहीं जो भी जहां है, वो सारे के सारे लोग बिहार की राजधानी Patna में होंगे, कुछ एक को छोड़कर। दोस्तों, Patna का ये जो सम्मेलन है विपक्षी नेताओं का, कई कारणों से महत्वपूर्ण है। पहली बात तो यह है कि 2024 के चुनाव की तैयारी के सिलसिले में अपोजिशन नेताओं की अलग-अलग बैठकें जरूर हुई हैं, लेकिन इतना बड़ा समागम पहली दफा हो रहा है और जो सिर्फ एकता के प्रसंग में हो रहा है, एकता के एजेंडे को लेकर हो रहा है। इसको कोऑर्डिनेट किया है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने, जो जेडीयू के नेता भी हैं। एक पार्टी है जो इनवाइटेड नहीं है, जो अपोजिशन की बड़ी प्रमुख पार्टी एक जमाने में कही जाती थी, बहुजन समाज पार्टी, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसका अब कोई भरोसा नहीं है कि क्या वो विपक्ष की राजनीति करेगी या नहीं करेगी, और करेगी तो क्या करेगी। बहरहाल दोस्तों, जितने लोगों को बुलाया गया है उसमें ज्यादातर लोग जा रहे हैं। यहां तक कि राहुल गांधी, जो कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष हैं, अब तो वो सांसद भी नहीं हैं, लेकिन विपक्षी राजनीति के आकर्षण के सबसे बड़े वो व्यक्तित्व और केंद्र हैं, वो भी मौजूद रहेंगे Patna में। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के अलावा, और दोस्तों शरद पवार, Akhilesh यादव, हेमंत सोरेन झारखंड के नेता और मुख्यमंत्री, और Mamata Banerjee, जो आमतौर पे कांग्रेस से अंदर अंदर नाराज रहा करती हैं, वह भी पहुंच रही हैं Patna. और कहा यह जा रहा है कि वो तो बाईस तारीख को ही पहुंच जाएंगी। पहले वो लालू प्रसाद यादव से मिलेंगी, जो स्वास्थ्य कारणों से सभी लोगों के बीच जितने विपक्षी नेता हैं सब उनके स्वास्थ्य को लेकर चिंतित रहते हैं, तो संभवतः उनके स्वास्थ्य का हालचाल जानने के लिए ममता बनर्जी उनके घर पे जाएंगी और मिलेंगी और फिर 23 तारीख की बैठक में वो भाग लेंगे। डीएमके के नेता और मुख्यमंत्री एम के स्टालिन भी मौजूद रहेंगे Patna में। बहुत मुझे लगता है कि मुझे याद नहीं है कि एम के स्टालिन Patna कब गए होंगे, लेकिन उनका होना बहुत महत्वपूर्ण है। नीतीश कुमार को मंगलवार को तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई पहुंचना था, एक फंक्शन में वो नहीं पहुंच पाए किन्हीं कारणों से, संभवतः स्वास्थ्य कारणों से, लेकिन स्टालिन वहां पहुंच रहे हैं। तो इस तरह एक बड़ा जमावड़ा है। लेकिन दोस्तों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि क्या इस जमावड़े से, क्या इस समागम से विपक्षी राजनीति का कोई नया रास्ता दिखेगा? क्या एजेंडा सेट हो जाएगा? क्या चेहरा तय हो जाएगा प्रधानमंत्री का? इसके बारे में मैं अब बिल्कुल साफ कुछ बातें बता दूं जो मुझे विपक्षी नेताओं से बातचीत के दरमियान जो जानकारी मिली है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों, इस चुनाव में जो बड़े दल हैं विपक्ष के, उनमें ज्यादातर का विचार है कि प्रधानमंत्री पद का कोई चेहरा डिक्लेयर नहीं किया जाना चाहिए। जब कभी विपक्षी राजनीति को इस देश में कुछ एक अपवादों को छोड़कर कामयाबी मिली है, चाहे वो कांग्रेस के सत्ता का दौर रहा हो या भारतीय जनता पार्टी के अब सत्ता का दौर है, तो कोई नेता डिक्लेयर नहीं रहा है विपक्ष का। वाजपेयी जी की सरकार जब चुनाव हारी थी, 2004 की बात कर रहा हूं, आप याद कीजिए, उस वक्त भी, उस वक्त भी अपोजिशन ने कोई चेहरा डिक्लेयर नहीं किया था डॉक्टर मनमोहन सिंह का, बिल्कुल नहीं डिक्लेयर किया था, लेकिन मनमोहन सिंह के नेतृत्व में सरकार बनी। तो उसी तरह से विपक्ष ने अतीत से और मौजूदा चुनौतियां और जो परिस्थितियां उसके मुताबिक अपोजिशन यूनिटी का जो भी प्लेटफॉर्म होगा वो एजेंडा केंद्रित होगा, लेकिन उसमें कोई चेहरा फिलहाल Patna की मीटिंग में डिक्लेयर नहीं होने वाला है। और बहुत संभव है कि ये चुनाव की रणभेरी जब बज जाए तब भी शायद न घोषित किया जाए, तब भी मैं नहीं जानता कि भविष्य में क्या होगा, फिलहाल तो बिल्कुल संभव नहीं है। इसलिए Patna की बैठक किसी चेहरे के लिए नहीं हो रही है, किसी ऐसे नेता के नाम पर नहीं हो रही है जिसे कि प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया जाए या नरेंद्र Modi जी के खिलाफ एक विकल्प के रूप में चेहरा बताया जाए। तो पहली बात तो यह है।
दूसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण है कि क्या ये विपक्ष के जितने दल वहाँ जुटेंगे उनके बीच में मुकम्मल एकजुटता या एकता स्थापित हो जाएगी? बिल्कुल बिना लाग लपेट के मैं कहने जा रहा हूँ दोस्तों, ऐसा मुझे नहीं दिख रहा है। कम से कम छह दल ऐसे हैं जो इस बैठक में, उनमें से कुछ तो भाग नहीं ले रहे हैं, लेकिन कुछ भाग ले रहे हैं। वैसे जैसे मैं नाम लेकर कहूँ कि अरविंद Kejriwal की पार्टी आम आदमी पार्टी Patna के समागम में भाग ले रही है। स्वयं अरविंद Kejriwal जा रहे हैं, हो सकता है संजय सिंह भी जाएँ, उनकी पार्टी में राजनीतिक व्यक्ति हैं, बाकी तो ढेर सारे और राजनीतिक व्यक्तियों से भरी हुई पार्टी है। लेकिन आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं अरविंद Kejriwal और जो मुख्य चेहरा हैं, मुख्यमंत्री हैं, बल्कि यूँ कहा जाए कि सर्वे सर्वा हैं, उन्होंने जाने से पहले ही एक कंडीशन थोप दी है कि दिल्ली के बारे में केंद्र सरकार ने जो अध्यादेश लाकर डेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स हैं, डेमोक्रेटिक जो दिल्ली सरकार का जो स्ट्रक्चर को लेकर जो एक तौर तरीका है डेमोक्रेटिक, उसको जो वायलेट करने का अध्यादेश लाया है, उस पर जब तक कोई सहमति या डिक्लेरेशन कांग्रेस की तरफ से नहीं की जाती तब तक Patna में बैठक में आगे कोई एजेंडा नहीं चलेगा। यानी उनका कहना है कि Patna की बैठक का पहला और एजेंडा जो होना चाहिए, प्राथमिक जो बात होनी चाहिए, वो ये अध्यादेश ही होना चाहिए। इसके पहले वो तमाम मुख्यमंत्री जो विपक्ष शासित राज्यों के हैं, बड़े जो दिग्गज नेता हैं विपक्ष के, उनके यहाँ मुलाकातें उन्होंने की थी। कांग्रेस ने उनसे मुलाकात नहीं की थी, कांग्रेस के नेताओं ने। सबके यहाँ जाकर उन्होंने ये बात कही थी कि विपक्ष की एकता का सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो दिल्ली का अध्यादेश है। अब इस पर पता नहीं विपक्षी नेताओं ने उनको क्या कहा कमरे में, लेकिन उन्होंने कहा ना हाँ बिल्कुल सब सब यही कह रहे हैं। अरे भाई, दिल्ली का एक अध्यादेश इतने बड़े महादेश में विपक्षी एकता का एजेंडा एकमात्र कैसे हो सकता है या सबसे बड़ा एजेंडा कैसे हो सकता है? क्या बेरोजगारी, महँगाई, नफरती जो एक माहौल क्रिएट कर दिया गया है इस देश में, क्या वो मुद्दा नहीं है? संवैधानिक संस्थाएँ मर रही हैं, ईडी से लेकर सीबीआई और तमाम ऑर्गेनाइजेशंस का जो हमारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका दुरुपयोग किया जा रहा है, क्या यह मुद्दा नहीं है? सिर्फ वो अध्यादेश ही मुद्दा है। तो अरविंद Kejriwal ने पहले ही थोप दिया सबके ऊपर कि इसको मानिए वरना तो कोई मतलब नहीं है। रही बात दूसरी, कांग्रेस इस बारे में क्या सोचती है? दोस्तों, कांग्रेस के नेताओं से भी मैंने बात की है और पहले उन्होंने बोला भी इस मुद्दे पर है। कांग्रेस का बिल्कुल साफ कहना है कि उनके यहाँ काम करने की एक पद्धति है।
पार्लियामेंट के सेशन से पहले हमेशा ये बात डिस्कस की जाती है ऑल पार्टी मीटिंग में कि आखिर किन किन मुद्दों को उठाया जाना है। अध्यादेश का मुद्दा भी है, वो अगर उठेगा, आम आदमी पार्टी आमतौर पे ऑल पार्टी मीटिंग में आते हैं, वहाँ उठेगा, उस पर अपना नजरिया पार्टी साफ कर देगी, इसमें क्या दिक्कत है? ये कांग्रेस का कहना है। तो कांग्रेस इसको इस रूप में ले रही है। लेकिन डेढ़ राज्यों में सरकार चला रहे आम आदमी पार्टी के नेताओं को लगता है कि वो इतनी बड़ी शक्ति है इस देश की कि सारे अपोजिशन को डिक्टेट करेंगे अपने टर्म्स पर। ये एक अजीब बात है। और दूसरी जो बड़ी एक शक्ति है, क्षेत्रीय शक्ति, ममता बनर्जी की टीएमसी। टीएमसी के साथ भी दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, या यूँ कहा जाए कि यूपीए के जो घटक हैं, खासकर जो कांग्रेस पार्टी है, उसके साथ उसके रिश्ते खट्टे मीठे नहीं बल्कि खट्टे हैं, उसमें मीठापन कहीं से भी नहीं है। तो आम आदमी पार्टी से थोड़ा मिलता जुलता मामला है, लेकिन चूँकि ममता बनर्जी पॉलिटिकल एक व्यक्ति हैं, वो Kejriwal से उनकी तुलना नहीं की जा सकती है। वो एनडीए में भी रह चुकी हैं, Kejriwal एनडीए में कभी नहीं रहे क्योंकि बाद में उनकी राजनीतिक, उनकी पार्टी की पैदाइश बाद में हुई है। लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि ममता बनर्जी भी कब क्या करेंगी इसका कोई ठिकाना नहीं है, राजनीतिक होते हुए भी, राजनीतिक विरासत या राजनीतिक पृष्ठभूमि का होते हुए भी। लेकिन वो पार्टी के तौर पे, मुख्यमंत्री के तौर पे, नेता के तौर पे टीएमसी के वहाँ आ रही हैं। उनका अप्रोच क्या होगा Patna में, ये दिखाई पड़ेगा और सुनने को मिलेगा। क्या वो कांग्रेस और सीपीआईएम दोनों के लिए बंगाल में कोई जगह चाहती हैं, या वो ये कहती हैं Akhilesh यादव की तरह कि जो अपोजिशन पार्टी जिस स्टेट में ज्यादा स्ट्रांग है उनके लिए सब कुछ छोड़ देना चाहिए? मैं जानबूझकर Akhilesh यादव का नाम ले रहा हूँ क्योंकि Akhilesh यादव और उनकी पार्टी भी एक प्रॉब्लमेटिक कंपोनेंट है इस पूरे विपक्षी समागम के। वो क्या है, Akhilesh यादव को यह लगता है कि उत्तर प्रदेश में उनके सिवा अब कौन बचा है। वैसे भी मायावती जी अपोजिशन में कंसीडर नहीं की जा रही हैं, उनको तो आमंत्रण भी नहीं है वहाँ, और इससे वो अंदर अंदर नाराज भी होंगी, लेकिन अगर होता भी तो वो नहीं जाती। लेकिन ठीक है, वो अपोजिशन का रोल नहीं अदा कर रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अनेक मुद्दों पर, अभी हाल में पार्लियामेंट के सवाल पर भी आप देख लीजिए, सेंगोल के सवाल पर, कुछ भी नहीं, किसी मुद्दे पर उन्होंने बहुत ठोस ढंग से कोई पहल नहीं की, अपोजिशन का साथ भी नहीं दिया। लेकिन Akhilesh यादव अपोजिशन का साथ भी देते हैं और साथ में यूनिटी की जो प्रक्रिया है उसको अपने अंदाज से, अपने तरीके से उसको कमजोर करने की एक कोशिश भी उनके कदमों में और उनके बातचीत में, उनके बयानों में दिखाई देती है। और तीसरी बात दोस्तों, जो बहुत महत्वपूर्ण नजर आती है मुझे, कि दक्षिण में भी कई ऐसे दल हैं जो इस बार आमंत्रित थे लेकिन शायद वो नहीं जा रहे हैं। अब जैसे बीआरएस जो टीआरएस पहले था, उसके नेता के लिए सबसे बड़ा संकट यह है कि वो प्रदेश में कांग्रेस से उनकी मुठभेड़ होनी है, ऐसे में वो कांग्रेस के साथ कैसे यूनिटी करेंगे। वो सीपीआईएम के नेताओं की तरह तो हो है नहीं कि केरल में सीपीआईएम की कांग्रेस से ही मुठभेड़ होती है, लेकिन केंद्र की राजनीति में सीपीआईएम इस बात को समझती है और कांग्रेस भी समझती है कि स्टेट में लड़कर भी वो केंद्र में एक हो सकते हैं, एक तरह से सोच सकते हैं स्ट्रेटजी के लेवल पर और पॉलिटिकल जो अंडरस्टैंडिंग है उसके लेवल पर। फिर इसके अलावा टीआरएस और बीआरएस जो हैं सेकुलरिज्म के सवाल पर कभी कंसिस्टेंट नहीं रहे हैं। वाईएसआर कांग्रेस, उसके जो नेता हैं आंध्र के मुख्यमंत्री हैं जगन रेड्डी, उनका अपोजिशन के साथ जुड़ना तो अवश्यंभावी बिल्कुल बिल्कुल असंभव सा है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो अपोजिशन में छह पार्टियां, ये कौन-कौन पार्टियां हैं? आम आदमी पार्टी, टीआरएस यानी बीआरएस, Mamata Banerjee जी की पार्टी टीएमसी, वाईएसआर कांग्रेस, बीजेडी और Akhilesh यादव जी की समाजवादी पार्टी। इनमें Mamata Banerjee जी की टीआरए, टीएमसी और Akhilesh यादव की सपा, ये और आम आदमी पार्टी, ये तीनों पार्टियां वहां पर उपस्थित होने जा रही हैं Patna में। लेकिन सच पूछा जाए तो ये छह पार्टियां अभी भी जो यूपीए से बाहर की हैं, अभी भी यूनिटी की प्रक्रिया को लेकर न तो बहुत साफ हैं और न तो जो अपोजिशन की और जो पार्टियां हैं उनके साथ, उनकी वैचारिकता के साथ इनका यूनिटी के कॉन्टेक्स्ट में कोई एकता नजर आती है, कोई विचारों में साम्य नजर आता है। देखना है कि आगे और क्या होता है। और दोस्तों, बिल्कुल आखिर में अपोजिशन के जो बड़े नेता हैं, जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो Patna की मीटिंग से क्या सबक लेगी ये तो बाद में समझ में आएगा। क्या रणनीति उनकी बनती है, क्या राहुल गांधी बहुत सारे कांग्रेसियों के सुझाव पर जो जमीनी स्तर के नेता हैं अक्सर आजकल कहा करते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा की तरह उनको उत्तर प्रदेश से छत्तीसगढ़ समेत तमाम राज्यों में और जितने भी इधर के राज्य हैं जहां वो ज़्यादा घूम नहीं पाए थे, वहां उनको यात्रा निकालनी चाहिए। बहुत सारे ये लोग भी कह रहे हैं कि Patna से सारे जो अपोजिशन के नेता हैं उनको अपना डेलीगेशन लेकर मणिपुर पहुंच जाना चाहिए। प्रधानमंत्री वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में हैं और अपोजिशन के नेताओं को Patna से मणिपुर जाकर उनकी सरकार के बारे में, उनकी सरकार की एक बहुत ही ज्वलंत जो समस्या या विफलता, जो भी आप कह लीजिए, बिल्कुल दिखाई देने वाली जो विफलता है, उस पर इंटरवीन करना चाहिए, अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए, एक वहाँ की जनता को आश्वस्त करना चाहिए कि वो शांति के पक्षधर हैं और इसी के लिए काम करेंगे। तो दोस्तों, ये कुछ सवाल हैं। मैं समझता हूं कि अपोजिशन पार्टीज को अपना पर्सपेक्टिव, अपनी दृष्टि, अपना नजरिया क्लियर करना पड़ेगा। नेता से जरूरी है नीतियां, और नीतियों पर अगर स्पष्टता होगी, सफाई होगी, तो बात बन सकती है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।